BPSC Maker के एक और एपिसोड में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में 20 मई 2023 से संबंधित बिहार करंट अफेयर्स और साथ ही राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय घटनाओं से करंट अफेयर्स के जितने भी प्रश्न बनेंगे, संबंधित सारी जानकारी आपको विस्तार पूर्वक दिया जाएगा। जो भी छात्र इस श्रृंखला से पहली बार जुड़े हैं या फिर हमारे चैनल पर पहली बार विजिट किए हैं, आपको बता दूं इस श्रृंखला के तमाम पीडीएफ फाइल को आप BPSC Maker ऐप के माध्यम से डाउनलोड कर सकते हैं। अब यहाँ पर हम आ चुके हैं पिछले वीडियो के प्रश्न पे। ये प्रश्न आपसे पिछले वीडियो में पूछा गया था। प्रश्न था कि चौथे कृषि रोड मैप के तहत बिहार सरकार कृषि से जुड़ी विकास कार्यों पर करीब 1.62 लाख करोड़ रुपए खर्च करेगी। बताएं कि हाल ही में किस तिथि से बिहार में चौथा कृषि रोड मैप लागू हुआ है। यहां से संबंधित सारी जानकारी हमने आपके साथ साझा किया था। आपको बताया था कि 1 अप्रैल 2023 को बिहार में चौथा कृषि रोड मैप लागू हुआ है, जो कि वर्ष 2028 तक संचालित होगी। और इसको लेकर जो जानकारी हमने आपको विस्तार पूर्वक दिया था वो आप यहाँ पर पुनः देख सकते हैं। बिहार में अब तक तीन कृषि रोड मैप सफलतापूर्वक संचालित किया जा चुका है और चौथे की शुरुआत अभी हाल ही में 1 अप्रैल 2023 को हुई है। हालांकि पहली बार बिहार में 2008 में पहला कृषि रोड मैप लागू हुआ था। उसके बाद दूसरे कृषि रोड मैप की बात करें तो ये 2012 में लागू हुआ तथा तीसरा कृषि रोड मैप 2017 में लागू हुआ था। ये सारी बातें हमने आपको बतलाया है। I hope कि ये सारी जानकारी आपको इस तरह से याद होगी। इस तरह के रेगुलर अपडेट के लिए आप हमें इन social media platform Facebook, Telegram और इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं। यहाँ पर हमारे टीम के माध्यम से इस तरह के पोस्ट आपके साथ साझा किया जाता है। निश्चित तौर पर इसमें बहुत सारी जानकारियां छुपी हुई थी जहां से आप बहुत सारी चीजें सीख सकते हैं। तो आप चाहें तो फेसबुक, टेलीग्राम और इंस्टाग्राम पर हमें फॉलो कर सकते हैं। सभी का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। चलिए अब यहाँ पर हम आ चुके हैं आज के इस वीडियो के पहले प्रश्न पे। तो आज के इस वीडियो का हमारा पहला प्रश्न है कि मई 2023 में आई एक रिपोर्ट के अनुसार बिहार में मनरेगा के तहत मजदूरों को काम देने के संदर्भ में कौन सा मिलान सही है। अर्थात कहने का तात्पर्य यहाँ पर यह है कि बिहार के जिलों में मनरेगा मजदूरों के तहत जो काम उपलब्ध कराया जाता है, इनमें किस जिला को कौन सा स्थान मिला है। तो इसी संदर्भ में यहाँ पर प्रश्न है कि कौन सा मिलान हमारा सही है। जब भी इस प्रकार के प्रश्न बने तो सारे विकल्पों को आपको ध्यानपूर्वक पढ़ना चाहिए। जैसे कि पहला विकल्प हमारा यहाँ पर है जमुई पहले स्थान पर, तो ये विकल्प यहाँ पर हमारा सही है, तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर इसका राइट आंसर होगा। जबकि हम दूसरे विकल्प की बात करें तो दूसरा विकल्प हमारा है मुंगेर। मुंगेर इस मामले में दूसरे स्थान पर रहा, तो ये भी हमारा सही है। जबकि पटना की बात करें तो पटना तीसरे स्थान पर नहीं बल्कि इकतीसवें स्थान पर है। बिहार में मौजूदा समय में अड़तीस जिले हैं और अड़तीसों जिलों की बात करें तो पटना को इकतीसवां स्थान मिला है, जबकि खगड़िया इसमें अंतिम स्थान पर है। तो तीन विकल्प यहाँ पर हमारा सही है, ए, बी और डी। इस लिहाज से फाइनल आंसर होगा ऑप्शन नंबर ई, और ऑप्शन नंबर ई के तहत ये वाला सेक्शन सही है, उपयुक्त में से एक से अधिक।
अब यहाँ पर इसका विस्तृत एक्सप्लेनेशन आपको दे दूं, जैसे कि यहाँ पर हमारा पहला पॉइंट है कि मई 2023 की रिपोर्ट के अनुसार मनरेगा के तहत मजदूरों को काम देने में बिहार के सभी 38 जिलों के प्रदर्शन की रैंकिंग में छियासी दशमलव एक सात अंक के साथ जमुई शीर्ष पर रहा, यानी कि जमुई जिला को पहला स्थान मिला है। लेकिन बिहार के और अन्य जिलों की बात करें तो यहाँ पर वो क्रम और साथ साथ उन्हें मिले अंक का वर्णन यहाँ पर हमने नीचे किया है। तो जमुई के अतिरिक्त हम बात करें दूसरे स्थान पर मुंगेर पचासी दशमलव सात जीरो अंक के साथ, तीसरे स्थान पर गया चौरासी दशमलव एक एक आठ अंक के साथ, जबकि वहीं पर हम बात करें अगले पॉइंट में पटना के बारे में, राजधानी पटना के बारे में आप ये ध्यान रखेंगे सत्तर दशमलव छः सात अंक के साथ इकतीसवें स्थान पर है, जबकि सबसे अंतिम स्थान पर खगड़िया जिला रहा चौंसठ दशमलव दो सात अंक के साथ। चूंकि यहाँ पर बात हो रही है मनरेगा की, तो मनरेगा के दैनिक मजदूरी को लेकर अभी हाल ही में एक रिपोर्ट आई थी, बिहार के संदर्भ में ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, हालांकि इसकी जानकारी हमने आपके साथ साझा किया था। यह रिपोर्ट मनरेगा के दैनिक मजदूरी से संबंधित है। इसी के तहत हमारा पहला पॉइंट है कि बिहार और झारखंड ने पिछले साल की तुलना में लगभग आठ प्रतिशत की वृद्धि दर्ज की है, यानी कि इन दोनों राज्यों में अर्थात बिहार और झारखंड में किसी भी दैनिक मजदूरी की बात करें, किसी भी मनरेगा मजदूर की दैनिक मजदूरी की बात करें तो इसमें आठ प्रतिशत, तकरीबन आठ प्रतिशत की इजाफा किया गया है। और वहीं पे हम अगले पॉइंट की बात करें, यहाँ पर ये एग्जैक्ट डेटा भी आपसे पूछा जा सकता है कि पिछले वर्ष कितना था और इस वर्ष बढ़ाकर कितना किया गया है। तो इस दिशा में ये ध्यान रखेंगे, पिछले साल इन दोनों राज्यों में किसी मनरेगा मजदूर के लिए जो दैनिक मजदूरी निर्धारित थी ये थी दो सौ दस रुपये, लेकिन अब इसे संशोधित करते हुए दो सौ अट्ठाईस रुपये कर दिया गया है। ये जानकारी अहम है, ध्यान रखेंगे। हालांकि हम बात करें दैनिक मजदूरी किस राज्य में सबसे अधिक है, तो सबसे अधिक दैनिक मजदूरी जो है ये हरियाणा में है, तीन सौ सत्तावन रुपये प्रतिदिन। वहीं पे मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ की बात करें तो यहाँ पर किसी भी मनरेगा मजदूर की दैनिक मजदूरी सबसे कम है, किसी भी राज्य के दृष्टिकोण से देखें ये महज दो सौ इक्कीस रुपये प्रतिदिन निर्धारित की गई है। मनरेगा मजदूर की दैनिक मजदूरी को लेकर अभी हाल ही में यह रिपोर्ट आई थी, निश्चित तौर पर हो सकता है यहाँ से आपके एग्जाम में प्रश्न बने, आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट जरूर लीजिए। फिलहाल अब यहाँ पर चूंकि बात हो रही है मनरेगा की, तो मनरेगा की शुरुआत कब हुई और इनसे संबंधित कई सारे फैक्ट और भी है, वो सारी जानकारी आप यहाँ पर देख रहे हैं। जैसे कि मनरेगा की बात करें तो इसका पूरा नाम है महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना। तो इसका उद्देश्य क्या है, किस लिए इसकी शुरुआत की गई, कब इसकी शुरुआत की गई, ये ध्यान रखिए। तो ग्रामीण बेरोजगारी, भूख और गरीबी से छुटकारा पाने के लिए केंद्र सरकार की महत्वाकांक्षी राष्ट्रीय रोजगार गारंटी यानी कि नरेगा का जो शुभारंभ था ये मनमोहन सिंह सरकार ने 2 फरवरी 2006 को आंध्र प्रदेश के अनंतपुर से किया था। अब यहाँ पर कई सारे छात्रों के मन में ये कंफ्यूजन हो रहा होगा, यहाँ पर हमने नरेगा क्यों लिखा। दरअसल आपको यहाँ पर इस बात का ध्यान रखना है, जब इसकी स्थापना हुई थी मनमोहन सिंह सरकार के शासनकाल में, 2 फरवरी 2006 को अनंतपुर आंध्र प्रदेश से, तो उस समय इस योजना का नाम नरेगा योजना था, यानी कि राष्ट्रीय रोजगार गारंटी योजना, जिसे बाद में 2 अक्टूबर 2009 को महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम या फिर मनरेगा कर दिया गया। इसमें महात्मा गांधी शब्द को जोड़ा गया था 2 अक्टूबर 2009 को गांधी जयंती के अवसर पर। तो ये यहाँ से आप ध्यान रखेंगे। और इस योजना के अंतर्गत प्रत्येक वित्तीय वर्ष में किसी भी मनरेगा मजदूर को 100 दिन का रोजगार उपलब्ध कराना इसका उद्देश्य है, या फिर 100 दिन रोजगार उपलब्ध कराया जाता है। ये सारी बातें मनरेगा मजदूरी से संबंधित है या फिर मनरेगा से संबंधित है, ध्यान रखेंगे, काफी इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पर हम आ चुके हैं दूसरे प्रश्न पे। तो ये दूसरा प्रश्न है कि हाल ही में बिहार के किस खिलाड़ी का चयन जून 2023 में बर्लिन जर्मनी में होने वाले special Olympics world summer games में देश का प्रतिनिधित्व करने के लिए किया गया है। देखिए यहाँ पर जो बर्लिन जो लिखा गया, बर्लिन एक शहर है और ये जर्मनी की राजधानी है। यहीं पर ये special Olympics world summer games आयोजित होगा 2023 जून में। अब यहाँ पर प्रश्न पूछा गया कि बिहार के किस खिलाड़ी का चयन किया गया है। एक्चुअली में यहाँ पर इस प्रश्न का जो राइट आंसर होगा, बिहार से दो खिलाड़ी गजेंद्र कुमार और सिंटू कुमार का चयन किया गया है। इस आधार पर इस प्रश्न का जो राइट आंसर होगा ये होगा उपयुक्त में से एक से अधिक। बिहार से दो खिलाड़ी चयनित हुए। देखिए यहाँ पर विकल्प में थोड़ी सी गड़बड़ी हुई, एक विकल्प और होना चाहिए था। यहाँ पर विकल्प नंबर ई हमारा इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। ठीक है, ये यहाँ पर ध्यान रखेंगे। अब यहाँ पर संबंधित तथ्यों की चर्चा करें तो पहला विकल्प या फिर पहला पॉइंट हमारा यहाँ पर यह है कि बिहार के दो खिलाड़ी गजेंद्र कुमार जिनका एथलेटिक्स के लिए और चिंटू कुमार हैंडबॉल प्रतिस्पर्धा के लिए बर्लिन जर्मनी में 7 से 25 जून 2023 तक होने वाले special Olympics world summer games में देश का प्रतिनिधित्व करने के लिए चयनित किया गया है। इन दोनों खिलाड़ी का चयन बिहार से किया गया है। इन दोनों कैटेगरी को भी यहाँ से ध्यान रखेंगे। हालांकि इसके अतिरिक्त ये भी इंपॉर्टेंट है कि इसके अतिरिक्त एथलेटिक्स टीम कोच के रूप में संदीप कुमार का चयन किया गया है। एक्चुअली में यहाँ पर विकल्प में हमने संदीप कुमार भी डाला था, लेकिन यहाँ पर प्रश्न में नजर डालिए कि यहाँ पर लिखा गया है कि बिहार से किस खिलाड़ी का चयन किया गया है। तो खिलाड़ी की जब भी बात होगी तो गजेंद्र कुमार और चिंटू कुमार। लेकिन वहीं पर बात करें राष्ट्रीय एथलेटिक्स टीम के कोच के रूप में किनका चयन किया गया बिहार से, तो राइट आंसर हो जाएगा संदीप कुमार। आई थिंक आप ये सारी जानकारी यहाँ से ध्यान रखेंगे। किसी भी खेल और खिलाड़ी को लेकर खास करके हम बिहार के संदर्भ में बात करें तो ये प्रश्न आपके लिए इंपॉर्टेंट साबित होते हैं। निश्चित तौर पर आपके एग्जाम में पूछे जाने की संभावना होती है। और इसी दिशा में एक वीडियो हमने चैनल पर अपलोड किया है, बिहार के खेल और खिलाड़ियों से संबंधित प्रश्नों का एक संग्रह है, जिसमें पिछले पाँच महीने के प्रश्नों का हमने विस्तार पूर्वक वर्णन आपके समक्ष किया है। आप इस वीडियो को BPSC Maker यूट्यूब चैनल का जो प्लेलिस्ट बना है टॉपिक स्टडी के अंतर्गत, आप वहां पर जाकर देख सकते हैं। साथ ही इस वीडियो के पीडीएफ फाइल को आप BPSC Maker ऐप पर किसी भी कोर्स में जो टॉपिक स्टडी वाला सेक्शन है वहां से इसे निःशुल्क डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए अब यहाँ पर हम चलते हैं तीसरे प्रश्न पे। ये प्रश्न है कि केंद्र सरकार द्वारा निम्नलिखित में से किसे हाल ही में भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग यानी कि कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया अर्थात सीसीआई का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। आप इन्हें यहाँ पर इस तस्वीर में देख सकते हैं। इनका नाम है रवनीत कौर, जिन्हें अभी हाल ही में भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा। आपको यहाँ पर जानकारी दे दूं, केंद्र सरकार द्वारा रवनीत कौर को भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग अर्थात कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। रवनीत कौर पंजाब कैडर की 1988 बैच की आईएएस अधिकारी है, ये भी एग्जाम में पूछे जाते हैं। अगला पॉइंट है कि उन्होंने सीसीआई अर्थात कमीशन कंपटीशन ऑफ इंडिया के पूर्व चेयरमैन अशोक कुमार गुप्ता का स्थान लिया है। दरअसल अशोक कुमार गुप्ता की बात करें तो अशोक कुमार गुप्ता इस पद से अक्टूबर 2022 में सेवानिवृत्त हुए थे, तब से यह पद खाली था। लेकिन अभी हाल ही में इस पद पर 1988 पंजाब कैडर की जो आईएएस अधिकारी है रवनीत कौर, इनकी नियुक्ति इस पद पर हुई है। ध्यान रखेंगे ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर इसका राइट आंसर है। अगला चौथा प्रश्न है कि हाल ही में 17 मई 2023 को नई दिल्ली में अखिल भारतीय पेंशन अदालत के कौन से संस्करण का उद्घाटन किया गया? इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर होगा अखिल भारतीय पेंशन अदालत का आठवां संस्करण का उद्घाटन अभी हाल ही में किया गया नई दिल्ली में। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। अब यहाँ पर इसका उद्घाटन किनके द्वारा किया गया और भी बहुत सारी जानकारी है, जैसे कि पहला पॉइंट है कि केंद्रीय कार्मिक लोक शिकायत और पेंशन राज्य मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह, जिन्हें आप यहाँ पर इस तस्वीर में देख रहे हैं, तो जितेंद्र सिंह द्वारा हाल ही में दिल्ली में आठवीं अखिल भारतीय पेंशन अदालत का उद्घाटन किया गया। अब यहाँ पर यह सवाल उठता है कि सरकार इस तरह की जो पहल अपनाई है इसका उद्देश्य क्या है। यहाँ पर अगले पॉइंट में इसी चीज को हमने दर्शाया है कि सरकार की इस पहल का उद्देश्य पुराने पेंशन मामलों को संबोधित करना और उनका समाधान करना है, ये ध्यान रखेंगे। अगला पॉइंट है कि विभाग द्वारा अब तक कुल सात अखिल भारतीय पेंशन अदालतें आयोजित की जा चुकी है और इसको लेकर एक डेटा सामने आया है जो कि आधिकारिक डेटा है। ध्यान रखेंगे कि जिनमें से सत्रह हजार दो सौ पैंतीस, दो सौ पैंतीस मामलों का सफलतापूर्वक समाधान किया जा चुका है। निश्चित तौर पर ये सभी तथ्य इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट पांचवा प्रश्न बहुत ज्यादा खबरों में है। यह प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कहां हाल ही में उड़ने वाली छिपकली की एक नई प्रजाति मिली है? तो उड़ने वाली छिपकली की एक नई प्रजाति अभी हाल ही में मिजोरम में मिली है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर है। जो छिपकली को आप यहाँ पर इस तस्वीर में देख रहे हैं यही वो छिपकली है। आधिकारिक तौर पर जो तस्वीर जारी की गई यही वो छिपकली है जिसकी खोज अभी हाल ही में हुई है और ये एक प्रकार की उड़ने वाली छिपकली है। इनसे संबंधित तथ्यों की बात करें तो आपको जानकारी दे दूं कि मिजोरम विश्वविद्यालय और Max Planck Institute of Biology Tubingen Germany के शोधकर्ताओं ने मिजोरम में उड़ने वाले छिपकली की एक नई प्रजाति की खोज की है। यानी कि यहाँ पर यह ध्यान रखेंगे मिजोरम विश्वविद्यालय और साथ साथ Max Planck Institute of Biology Tubingen जो कि जर्मनी का एक विश्वविद्यालय है, तो दोनों के शोधकर्ताओं ने संयुक्त तौर पर मिजोरम में उड़ने वाली एक छिपकली की एक नई प्रजाति की खोज की है। देखिए यहाँ पर आपको एक चीज़ ध्यान रखना है कि जब भी किसी प्रजाति की खोज होती है तो इसका नाम क्या रखा जाता है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है किसी भी एग्जाम के दृष्टिकोण से। जैसे यहाँ पर इस उड़ने वाले छिपकली की बात करें तो पूर्वोत्तर राज्य मिजोरम के नाम पर इस प्रजाति का नाम गेको मिजोरामेंसिस रखा गया है। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखेंगे, इसका नाम है गेको मिजोरामेंसिस। अगला पॉइंट यहाँ पर हमने एक एक्स्ट्रा फैक्ट के रूप में शामिल किया है, हालांकि इसकी जानकारी हाल ही में दिया था, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसी वजह से हमने शामिल किया है।
ये पॉइंट है यहाँ पर कि जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया अर्थात जेडएसआई के शोधकर्ताओं ने मेघालय के दक्षिण गारो हिल्स जिले के सीजू गुफा के अंदर मेढक की एक नई प्रजाति की खोज की थी, जो कि हाल ही के दिनों में ये खबरों का विषय रहा था। ध्यान रखेंगे इसकी खोज जो भी थी ये सिजू गुफा में थी, मेढक की एक नई प्रजाति है। एग्जाम में पूछे जा सकते हैं कि हाल ही में खबरों में रहा सिजू गुफा जहां पर मेढक की एक प्रजाति की खोज हुई, ये किस राज्य से संबंधित है, तो ये मेघालय से संबंधित है। इस प्रकार से चीजों को भी रिलेट करके आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट यहाँ पर हमारा छठा प्रश्न है कि किस बंदरगाह को हाल ही में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन के लिए पत्तन पोत परिवहन और जलमार्ग मंत्री सर्बानंद सोनोवाल ने सागर श्रेष्ठ सम्मान या फिर पुरस्कार से सम्मानित किया है। देखिए इस प्रश्न का जो राइट आंसर है ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि कोचिन बंदरगाह को। हालांकि यहाँ पर आपको ध्यान रखना बारह बंदरगाह को सम्मानित किया गया है, लेकिन अगर हम बात करें सर्वश्रेष्ठ बंदरगाह के रूप में पहला स्थान किसे मिला तो कोचिन बंदरगाह को पहला स्थान मिला है। यहाँ पे देखिए यहाँ पर हमने दर्शा दिया है सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन के लिए, तो पहला स्थान जो मिला ये कोचिन बंदरगाह को मिला है। तो इनसे संबंधित तथ्यों की बात करें तो इसमें हमारा पहला पॉइंट है कि पत्तन पोत परिवहन एवं जलमार्ग मंत्रालय की जलमार्ग की मंत्रालय द्वारा हाल ही में देश के प्रमुख बारह बंदरगाहों को वर्ष दो हज़ार बाईस-तेईस यानी कि इस वित्तीय वर्ष के दौरान उनके परिचालन और वित्तीय मापदंडों पर सर्वकालिक सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन के लिए सागर श्रेष्ठ सम्मान पुरस्कार प्रदान किया गया। ये आप यहाँ से ध्यान रखेंगे। और इसके तहत कोचिन बंदरगाह को पहला पुरस्कार दिया गया, यानी कि इस मामले में कोचिन बंदरगाह जो है ये पहले स्थान पर रहा। जबकि बात करें हम मुंबई बंदरगाह की तो मुंबई बंदरगाह प्राधिकरण दूसरे स्थान पर रहा, ये भी आप ध्यान रख लेंगे, दूसरे स्थान पर मुंबई बंदरगाह प्राधिकरण। अब यहाँ पे हमारा अगला पॉइंट है इसी संबंधित बंदरगाह की चर्चा हो रही है, तो हाल ही के दिनों में जानकारी हमने आपको दिया था सितवे बंदरगाह से संबंधित। ये बंदरगाह म्यांमार में अवस्थित है, जहां पर भारत द्वारा अभी हाल ही में इसका परिचालन शुरू हुआ है। काफी ज्यादा खबरों में था और आपको ये ध्यान रखना सितवे बंदरगाह म्यांमार में है और भारत द्वारा इसका परिचालन अभी हाल ही में शुरू किया गया है। अगला पॉइंट है कि केंद्रीय पत्तन पोत परिवहन और जलमार्ग मंत्री श्री सर्बानंद सोनोवाल ने एक नए डिजिटल प्लेटफॉर्म सागर मंथन अभी हाल ही में लॉन्च किया था, ये भी जानकारी दिया हुआ है। नेक्स्ट यहाँ पर सातवां प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसने हाल ही में अपनी नई किताब my life in design launch की है, जो कि एक कॉफी टेबल बुक है या फिर कॉफी टेबल किताब है। अभी हाल ही में किनके द्वारा ये लॉन्च किया गया, ये प्रश्न यहाँ पर पूछा गया है। देखिए इस प्रश्न का जो हमारा राइट आंसर है ये है गौरी खान, यानी कि ऑप्शन नंबर सी, जिन्हें आप यहाँ पर इस तस्वीर में देख सकते हैं। ये शाहरुख खान की पत्नी है, इन्हीं के द्वारा भी हाल ही में ये लॉन्च किया गया। अब इनसे संबंधित तथ्यों की बात करें तो पहला पॉइंट हमारा यहाँ पर होगा कि हाल ही में बॉलीवुड अभिनेता शाहरुख खान की पत्नी गौरी खान ने अपनी coffee table book my life in design launch की है। और आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, इस किताब में खान परिवार की जिंदगी में घटी कई बातों को लिखा गया है और इसे तस्वीरों के माध्यम से दर्शाया गया है। इस किताब में यही दर्शाया गया है। हालांकि कॉफी टेबल बुक क्या होती है इसके बारे में हम लोग जानेंगे, कई बार पहले भी हमने आपको जानकारी दिया है, लेकिन उससे पहले कुछ अहम जानकारी यह है कि अप्रैल दो में स्टेट बैंक ऑफ इंडिया अर्थात एसबीआई ने the banker to every Indian नामक एक अपनी कॉफी टेबल बुक लॉन्च की थी अप्रैल 2023, यानी कि हाल ही का यह भी करंट अफेयर्स है। इस सीरीज की यही तो विशेषता है, यहाँ पर जो आप चीज़ें पढ़ते हैं साथ साथ जो प्रीवियस करंट अफेयर्स जो आप पढ़ चुके हैं वो रिवीजन पर्पज से यहाँ पर देखते हैं तो वो आपको लंबे समय तक के लिए याद हो जाती है। तो इस सीरीज को आप लोग जरूर फॉलो कीजिएगा, निश्चित तौर पर ये आपके बिहार से संबंधित प्रतियोगी परीक्षाओं पर केंद्रित है। हालांकि हमने कई बार आपको जानकारी दिया कि बिहार के प्रतियोगी परीक्षाओं को लेकर खास करके प्रारंभिक परीक्षा की बात करें तो यहाँ पर इसकी पूरी जिम्मेदारी हमारी है। हमारे नोट्स को फॉलो कीजिए, हमारे वीडियो को फॉलो कीजिए, निश्चित तौर पर आपको हेल्प होगी। इस बात का यहाँ से ध्यान रखिए। हम अगले पॉइंट की बात करें तो आपको ये भी ध्यान रखना, बिहार के संदर्भ में एक जानकारी हमने एक मंथ पहले यानी कि अप्रैल से एक मंथ पहले मार्च में दिया था, जो कि 17 मार्च 2023 को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने प्रसिद्ध छायाकार यानी कि फोटोग्राफर एवं पद्मश्री से सम्मानित रघु रॉय और उनकी धर्मपत्नी लेखिका श्रीमती उषा राय द्वारा बिहार को समग्रता में प्रदर्शित करने वाले फोटोग्राफ्स संकलन की कॉफी टेबल बुक, जिसका नाम था Bihar that was and now का विमोचन किया गया। ये विमोचन किया गया था नीतीश कुमार के द्वारा। आप यहाँ पर यह समझिए कि अभी हाल ही में तीन कॉफी टेबल बुक जो जारी हुआ या फिर जो लॉन्च किया गया है काफी ज्यादा खबरों में है। निश्चित तौर पर यहाँ से प्रश्न बनना स्वाभाविक है। तो सबसे पहले ये ध्यान रखें, मार्च 2023 में बिहार में एक कॉफी टेबल बुक लॉन्च हुआ था। उषा राय और रघु रॉय द्वारा इसे कह सकते हैं तैयार किया गया था, जिसका नाम था Bihar that was and now. ये बिहार की समग्रता को प्रदर्शित करने वाला कॉफी बुक टेबल है एक प्रकार का। और वहीं पे बात करें अप्रैल 2023 में स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने the banker to every India नामक एक कॉफी टेबल बुक लॉन्च की थी। लेकिन अभी हाल ही में अभी हाल ही में गौरी खान ने अपनी एक कॉफी टेबल बुक लॉन्च की जिसका नाम है माई लाइफ इन डिजाइन। तो इन सारे बातों का यहाँ से ध्यान रखना आपको। अब चूंकि यहाँ पर सवाल उठता है कि कॉफी टेबल बुक आखिर होता क्या है, आइए अब यहाँ पर हम इसे एक उदाहरण के तौर पर समझते हैं। मान लीजिए आप किसी एक बड़े होटल या फिर रेस्टोरेंट में विजिट करते हैं। मान लीजिए आपने कोई फूड ऑर्डर किया और आप वेट कर रहे हैं अपनी फूड का, तो इस दौरान आप बोर ना हो, होटल ऑनर या फिर रेस्टोरेंट ऑनर की तरफ से वहां पर एक बुक रखा जाता है। एक्चुअली में वो बुक कॉफी टेबल बुक ही होता है जिसमें कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट का वर्णन किया जाता है, उसे तस्वीरों के माध्यम से दर्शाया जाता है। यानी कि वहां पर जो भी कस्टमर विजिट कर रहे हैं उनका जो टाइम है, वेटिंग टाइम जो है, उस दौरान वो बोर फील ना करे, इसी कमी को दूर करते हुए इस तरह की पहल अपनाई जाती है। तो एक प्रकार का ये तस्वीरों का ही संकलन होता है, इसे ही कॉफी टेबल बुक कहा जाता है। आई होप कि आप इसे समझ चुके हैं। अब यहाँ पर हम आगे बढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले बात हो रही थी एसबीआई अर्थात भारतीय स्टेट बैंक की, क्योंकि भारतीय स्टेट बैंक ने अभी हाल ही में the banker to every India नामक अपनी एक कॉफी टेबल बुक जारी की थी। तो यहाँ पर हम बात कर लेते हैं एसबीआई अर्थात भारतीय स्टेट बैंक के। इसकी स्थापना कब हुई थी, इस प्रकार के प्रश्न एग्जाम में कई बार पूछे गए हैं। तो 27 जनवरी 1921 को bank of Bengal, bank of Bombay और शासक बैंक ऑफ मद्रास को मिलाकर इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना की गई थी। यानी कि तीनों को मिलाकर संयुक्त तौर पर इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना हुई थी 17 जनवरी 1921 को। लेकिन इसके बाद 1 जुलाई 1955 में भारत के सबसे बड़े बैंक भारतीय स्टेट बैंक का राष्ट्रीयकरण अर्थात इसकी स्थापना की गई।
यानी कि इसे एक नया नाम दिया गया भारतीय स्टेट बैंक। तो मूल रूप से आप ये ध्यान रखिए, भारतीय स्टेट बैंक की जो स्थापना हुई थी ये 1 जुलाई 1955 को ही हुई थी। कहीं भी एग्जाम में प्रश्न बने कि भारतीय स्टेट बैंक की स्थापना कब हुई, तो 1 जुलाई 1955 को हुई थी। लेकिन इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना की बात की जाए तो 27 जनवरी 1921 को। और यहाँ पे हमारा अगला पॉइंट है कि भारतीय स्टेट बैंक का मुख्यालय कहाँ है, तो इसका मुख्यालय मुंबई महाराष्ट्र में है। तो ये प्रश्न है कि मेरी लाइफ नामक मोबाइल ऐप हाल ही में किनके द्वारा लॉन्च किया गया, तो इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर होगा भूपेंद्र यादव द्वारा भी हाल ही में इस ऐप को लॉन्च किया गया है। आपको यहाँ पर जानकारी दे दूं कि मेरी लाइफ नामक मोबाइल ऐप हाल ही में पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्री श्री भूपेंद्र यादव द्वारा लॉन्च किया गया और इसका उद्देश्य व्यक्तियों और समुदायों को वैश्विक जन आंदोलन मिशन लाइफ के प्रगति ट्रैकिंग में क्रांति लाना है। अब यहाँ पर सवाल ये उठता है कि मिशन लाइफ क्या है। इसकी शुरुआत की बात करें तो आपको जानकारी दे दूं कि मिशन लाइफ की शुरुआत 20 अक्टूबर 2022 को केवड़िया गुजरात में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा किया गया था। ये यहाँ से ध्यान रखेंगे। इसी को लेकर अभी हाल ही में मेरी लाइफ नामक एक मोबाइल ऐप लॉन्च किया गया पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्री भूपेंद्र यादव के द्वारा। अब यहाँ पर चूंकि बात हो रही है नरेंद्र मोदी की, तो नरेंद्र मोदी के नाम एक उपलब्धि दर्ज हुई है। ऐसे में ये ध्यान रखेंगे, सबसे पहला पॉइंट आपको मैंने जानकारी दिया है कि नरेंद्र मोदी 26 मई 2014 को भारत के 15वें प्रधानमंत्री के रूप में शपथ ग्रहण किए थे। लेकिन अहम जानकारी जो आपको ध्यान रखना है कि इस वर्ष 26 मई 2023 को उनके दोनों कार्यकाल को मिलाकर 9 साल पूरे हो जाएंगे। यानी कि आप यहाँ पर ये ध्यान रखेंगे, मौजूदा समय में बतौर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का ये दूसरा कार्यकाल है और 26 मई 2023 को इनका कार्यकाल का 9 साल पूरा होगा। अब यहाँ पर चूंकि बात हो रही है नरेंद्र मोदी की, तो नरेंद्र मोदी को जो सम्मान मिला है उसकी जो कंप्लीट जानकारी है, जो अति महत्वपूर्ण है, जहां से एग्जाम में प्रश्न बन सकते हैं, वो हमने आपके समक्ष रखा है। जैसे कि सऊदी अरब की बात करें तो सऊदी अरब की तरफ से order of Abdul Aziz Al Saud सम्मान से वर्ष 2016 में सम्मानित किया गया था। अफगानिस्तान की बात करें तो अफगानिस्तान की तरफ से state of Ghazi state order of Ghazi Amir Amanullah Khan award से 2016 में, फिलिस्तीन की तरफ से ग्रैंड कॉलर पुरस्कार 2018 में, संयुक्त अरब अमीरात की तरफ से ऑर्डर ऑफ द जायद पुरस्कार से 2019 में सम्मानित किया गया। रूस की तरफ से सेंट एंड्रयू पुरस्कार 2019 में दिया गया। मालदीव की तरफ से रूल निशान ऑफ इजुद्दीन 2019 में दिया गया। दक्षिण कोरिया की तरफ से सियोल शांति पुरस्कार 2019 में दिया गया। ये काफी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखेंगे। जबकि एक और इंपॉर्टेंट है जहां से प्रश्न बनना स्वाभाविक है कि संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम की तरफ से champion of the earth award से 2018 में सम्मानित किया गया था नरेंद्र मोदी को। वहीं पे अमेरिका की तरफ से फिलिप कोटलर प्रेसिडेंशियल अवार्ड से 2019 में, बहरीन की तरफ से the King Hamad order of the Renaissance 2019 में। इन सभी में से सियोल शांति पुरस्कार और चैंपियन ऑफ द अर्थ ये दोनों ज्यादा इंपॉर्टेंट है।
नेक्स्ट यहाँ पर आगे हम बात करेंगे इनके बारे में, तो इनका पूरा नाम है नरेंद्र दामोदर दास मोदी। इनका जन्म 17 सितंबर 1950 को हुआ था और वे 26 मई 2014 से लगातार दूसरी बार भारत के प्रधानमंत्री बने हैं। वे भारत के प्रधानमंत्री पद पर आसीन होने वाले स्वतंत्र भारत में जन्मे प्रथम व्यक्ति हैं। इस लिहाज से ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है। अगर बतौर प्रधानमंत्री बात करें तो स्वतंत्र भारत में जन्मे पहले वैसे व्यक्ति हैं जो कि भारत के प्रधानमंत्री बने हैं। और यहाँ पे हमारा अगला पॉइंट है, इससे पहले वे 7 अक्टूबर 2021 से 22 मई 2014 तक गुजरात के मुख्यमंत्री रहे थे। नेक्स्ट पॉइंट है, मोदी भारतीय जनता पार्टी अर्थात भाजपा एवं राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ अर्थात आरएसएस के सदस्य हैं। चलते हैं यहाँ पर अगले पॉइंट में। अगला नवा प्रश्न हमारा है कि कहाँ अवस्थित कपिलेश्वर मंदिर को हाल ही में भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण यानी कि आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की संरक्षित सूची में शामिल किया गया है। आप यहाँ पर कपिलेश्वर मंदिर को देख सकते हैं जो कि हाल ही में खबरों का विषय है। ये अवस्थित है भुवनेश्वर उड़ीसा में, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। इसी जानकारी को यहाँ पर हमने शामिल किया है कि उड़ीसा के भुवनेश्वर में अवस्थित कपिलेश्वर मंदिर को भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण संरक्षित स्मारकों की सूची में शामिल किया गया है। उसके बाद अगला दसवां प्रश्न है कि कौन सा देश हाल ही में इच्छा मृत्यु को वैध घोषित करने वाला दुनिया का सातवां देश बना है। यह भी बहुत ज्यादा खबरों में है। इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि पुर्तगाल। यहाँ पर दो तरह से प्रश्न बन सकते हैं, दोनों की चर्चा यहाँ पर हम लोग करेंगे। सबसे पहला पॉइंट है कि हाल ही में यूरोपीय देश पुर्तगाल ने इच्छा मृत्यु को वैध घोषित किया है और इस प्रकार ऐसा करने वाला यूरोप का भी चौथा देश और दुनिया का सातवां देश बना है। यानी कि यहाँ पर हम पुर्तगाल की बात कर रहे हैं, पुर्तगाल ऐसा करने वाला यूरोप का चौथा देश बना है और दुनिया का सातवां देश। दोनों दृष्टिकोण को ध्यान रखेंगे। जबकि बात करें वहीं पर अगले पॉइंट में 2002 में इच्छा मृत्यु को कानूनी मान्यता देने वाला पहला देश नीदरलैंड बना था। ये जानकारी आपको याद होगा। और नीदरलैंड से संबंधित एक अहम जानकारी है, आपको मैंने बतलाया था अभी हाल ही में भारत का जो तीन सबसे बड़ा निर्यातक देश है वो उसमें से तीसरा स्थान हासिल किया है नीदरलैंड। इसको लेकर विस्तृत जानकारी हमने आपके साथ कल के वीडियो में साझा किया था। अगला पॉइंट है कि जबकि बेल्जियम और लग्जमबर्ग इसे मान्यता देने वाला क्रमशः दूसरा और तीसरा देश है। एक्चुअली में यहाँ पर हम लोग चर्चा कर रहे हैं इच्छा मृत्यु को वैध घोषित करने वाले देशों की। तो पहला देश है नीदरलैंड, जबकि दूसरा देश है बेल्जियम और तीसरा देश है लग्जमबर्ग। कुल मिलाकर ये आपको यहाँ से ध्यान रखना। और अभी हाल ही में इच्छा मृत्यु को वैध घोषित किया है पुर्तगाल ने। इस प्रकार से पुर्तगाल यूरोप का चौथा देश बना और पूरी दुनिया का सातवां। अगला ग्यारहवां प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस तिथि को हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय संग्रहालय दिवस मनाया गया? तो प्रत्येक वर्ष अंतर्राष्ट्रीय संग्रहालय दिवस 18 मई को मनाया जाता है। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही है कि प्रत्येक वर्ष 18 मई को अंतर्राष्ट्रीय संग्रहालय दिवस मनाया जाता है। 2023 में इसका थीम क्या है ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। इसका थीम की बात करें या फिर विषय की बात करें 2023 की, तो संग्रहालय स्थिरता और भलाई यानी कि museum sustainability and wellbeing, ये 2023 का इसका निर्धारित थीम है। और इसे मनाने की शुरुआत कब हुई थी? तो इसे मनाने की शुरुआत इंटरनेशनल काउंसिल ऑफ म्यूजियम यानी कि आईकॉम ने उन्नीस सौ सतहत्तर में इसकी शुरुआत की थी। ये भी आप यहाँ से ध्यान रखेंगे, आई सी ओ एम। नेक्स्ट यहाँ पर हमारा बारहवां प्रश्न है कि किस राज्य सरकार ने हाल ही में राष्ट्रीय होम्योपैथिक सम्मेलन होम्योकॉन 2023 का उद्घाटन किया है? तो इस प्रश्न का जो हमारा राइट आंसर होगा ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि उत्तराखंड के द्वारा भी हाल ही में इसकी शुरुआत की गई है। अब यहाँ पर आपको जानकारी दे दूं कि 14 मई 2023 को उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने देहरादून स्थित दून विश्वविद्यालय में राष्ट्रीय होम्योपैथिक सम्मेलन होम्योकॉन 2023 का उद्घाटन किया है या फिर शुभारंभ किया है। यह होम्योकॉन 2023 संबंधित है उत्तराखंड से। चूंकि उत्तराखंड की बात हुई तो ये जानकारी ये भी ध्यान रखिए कि उत्तराखंड के जो मुख्यमंत्री हैं, इसी के बारे में यहाँ पे पॉइंट है कि पुष्कर सिंह धामी उत्तराखंड के बारहवें मुख्यमंत्री हैं। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री के बारे में यहाँ पर हमने जानकारी दिया कि पुष्कर सिंह धामी उत्तराखंड के बारहवें मुख्यमंत्री हैं। ये सारी हम जानकारी आप ध्यान रखेंगे और जो जानकारी हमने आपको कोर्स से संबंधित दिया, आप चाहें तो व्हाट्सएप, आप चाहें तो एप्लीकेशन, दोनों सुविधा आपके पास है। अपनी सुविधा के अनुसार हमें ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ से अपनी तैयारी को एक नई दिशा आप दे सकते हैं। अब यहाँ पर बात चुके हैं आज के इस वीडियो के प्रश्न पर। वाणिज्यिक मंत्रालय के सर्वेक्षण के अनुसार कौन सा देश हाल ही में भारत का तीसरा सबसे बड़ा निर्यातक बना है? ये जानकारी आज वाले वीडियो में भी हमने थोड़ी सी दिया, आई थिंक आपको याद होगा। कमेंट बॉक्स में जाइए और वहां पर विस्तार पूर्वक लिखिए, बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। तो दोस्तों आज के इस वीडियो को यहाँ पर समाप्त करते हैं और आज के इस वीडियो का मैं आपको टारगेट दे रहा हूँ एक सौ, एक सौ नहीं बल्कि एक हज़ार लाइक का। आप लोग वीडियो को लाइक कीजिए, अगर आपको लगे कि चैनल से आपकी हेल्प होती है वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमें सपोर्ट जरूर कीजिए। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।